नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सेबा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज हम जिस भरती के बारे में बात करने बाले हैं उसका नाम है आर्मी भरती तो दोस्तो इंडियन आर्मी ने ओपन भरती निकाली है जो फरवरी से मार्ज के बीच में होन इंडियन आर्मी के तरफ से जो नोटिफिकेशन जो नोटिस जा रही हुआ है उसमें मैं आपके लिए दिखाऊंगा कि यहां पर हाइट 163 cm ही ली जा रही है दोस्तों एज लिमिट आपकी यहां पर होगी 7.5 से लेके 7.62 21 यह मतलब साड़े सत्रा से 21 यह के बीच में आपकी जो होगी वो एज लिमिट होगी उसके बाद में आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन ऑनली 10 पास होगी ऑफिसे नोटिफिकेशन इसकी आउट हो चुकी है मैं आपको अभी लेके चलता हूं दोस्तों इंडियन आर्मी की ऑफिसेल वेबसाइट पर जहां पर आप खुद जेख और चैनल पर नए है चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल ऋनलाइन क्लाफिस कौ सबस्क्राब कर लें और साथ ही क्ला को भी प्रेस कर लें जिसस्ये आने वीडियू की नोटिफिकेशन आपसे मिचना हो क्योंकि दोस्तो मैं अपने चैनल पर इसी तरह से जो जॉब की नोटिफिकेशन हैं, current affairs और जनरल नॉलिज की वीडियो लेकर आता रहता हूँ चलिए दोस्तों, चलते हैं इंडियन आर्मी की official website पर तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं इंडिन आर्मी की ओफिसिल वेब साइट पर जिसके लिंक होता है दोस्तो www.joinindianarmy.nic.in तो यहाँ पर हम चलते हैं दोस्तो रेली सेक्षन में तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेटेस्ट रेली जेस्यूज ओर तो यहाँ पर लेटेस्ट रेली जो है दोस्तो हम अगर नीचे स्क्रॉल करेंगे अपने करसर के लिए तो हम यहाँ पर देखेंगे कि तो यहाँ पर देख सकते हैं तो मैं इसके लिए थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ जिससे आपके लिए ठीक से दिखाई देना ठीक से दिखाई दे तो यहाँ पर दोस्तो मैं जूम कर चुका हूँ इसके लिए तो आप देख सकते हैं आर्मी रुआटिंग आफ तॉरा गण और आर्मी रुआटमी रुआटिं रहली आट रानिक है टॉआम 26 फरवरी 20 से दस मार्च 2020 तो यह जो भरती है वो 26 फरवरी 2020 से दस मार्च 2020 के बीच में होनी है दोस्तो इस भरती के जो ऑउन लाइन एपलिकेसंस हैं दोस्तों वो 10 जनवरी से 30 फरवरी के बीच में आप अपलाई कर सकते हैं तो यहां पे जो आपके एडमिट कार्ड रिलीज होंगे वो 24 से 25 फरवरी के लिए आपको एडमिट कार्ड मिल जाएंगे उसी एडमिट कार्ड को लेकर आपके लिए भरती इस थल पे 26 फरवरी से 10 मार्च की 20 में जाना है जो भी आपके डिश्टेक दी हुई है तो दोस्तो इस वीडियो में आपके लिए बता दूँ कि जो आपकी कैटिगरी है भरती की वो सोलजर जनरल डूटी है मतलब यहाँ पर सोलजर जनरल डूटी जीडी की वेकंसी हैं यहाँ पर आर्मी में और एज होगी आपकी साड़े सत्रा से 21 साल तो अगर आप एक अपरैल 1999 से एक अगस्त 2002 के बीच की आपका वर्थ डेट है तो आप इस भरती में सामिल हो सकते हैं तो जैसा कि आपने इस वीडियो के शुरू में देखा और मैंने आपके लिए बताए कि इस भरती में जो खास बात है वो हाइट की है तो यहाँ पर हाइट दोस्तों आप देख सकते हैं ओनली 163 सेंटीमेटर ली जा रही है और यहाँ पर जो वेट है वो 48 सेंटीमेटर लि लेके गया वहां से ही इस नोटिस के लिए जारी मतलब डाउनलोड किया है और आप देख रहे हैं इसी भरती के बारे में तो चेश्ट होगा दोस्तों आपका यहाँ पर 77 सेंटीमेटर प्लस 5 सेंटीमेटर एक्सपेंशन तो यहाँ पर एक्सपेंशन का मतलब दोस्तों यह होता है कि आपके जो नॉर्मल चेश्ट हो 77 सेंटीमेटर होना चाहिए उसके बाद में आपको अपने सीने में क्या है सांस भरने होती है मतलब हवा भरके सीने को 5 सेंटीमेटर का एक्सपेंशन देना होता है यानि कि उसको फुलाना होता है तो दोस्तों यहाँ पर जो आप आपके 33 नंबर होना अनुबार यह होता है और अगर आप ग्रेडिंग सिस्टम से पास हैं तो आपका मिनिममम डिग्रेट होना चाहेंगे जो मिनिममम डिग्रेट होता है दोस्तों वह 33 से 40 परसेंट के बीच में जो कंडिडेट्स जो स्टुडेंट्स मार्क्स सेंटिमेटर चेस्ट 50 सेंटिमेटर और वेट 77 केजीज उसके बाद में गोरखास इस भरती के बारे में आपके लिए अभी नीचे लेकर चलता हूं यह इसकी फिजिकल करने फिजिकल फिटनेस के बारे में बता देता हूं तो 1.6 किलिमिटर के आपकी रणिंग होगी यहां आप उसे 5 मिनिट 31 सेंट से 5 मिनिट 45 सेंट के बीच में पूरा करते हैं तो आपके लिए 48 नमर मिलेंगे मतलब अगर आप सेकंड गूरुप में आते हैं तो आपके 12 नमर कट हो जाएंगे आपको सबको पता है कि आर्मी में फिजिकल के भी नंबर काउंट होते हैं उसके वाले में दोस्तों आर्मी के फिजिकल के भी 100 नंबर का होता है तो 60 नंबर के रेस और 40 नंबर के होते हैं आपके बीम मैंने की पुल अप्स तो अगर आप 10 beam मारेंगे तो आपको 40 नमबर मिलते हैं 9 beam मारेंगे तो आपको 33 नमबर मिलते हैं 8 beam मारेंगे तो आपको 27 नमबर मिलते हैं 7 मारेंगे तो आपको 21 और अगर आपने 6 beam लगाए तो आपको 16 नमबर तो यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप छे भीम में भी इसका मतलब आप पास हो जाएंगे उसके बाद मैं दोस्तो जो रनिंग में एक्स्ट्रा टाइमिंग दी जाएगी वह उनके लिए दी जाएगी तो मैं आपको बता दूँँ प्रोविजन फॉर एक्स्ट्रा टाइम फॉर बनफंट सिक्स क्लोमेटर रन इन हिली ट्रेंस इस फॉलो तो बिट्विन जो पांच लिएक एक्स्ट्रा मिलेंगे और 9000 से 12000 फिट का अगर समंद्र तल से हुचाईए है आपके जिस्ट्रिक के आपको 120 सेकंड यानिकी 2 मिनिट एक्स्ट्रा मिलेंगे तो दोस्तो इसी भरती के बारे मैं आपको बताने के लिए इस वीडियो को बनाने का मकसद था तो यह भर और वरिसी 10 मार्च 2020 के बीच में होनी है तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर जरूर करें और अगर हमारे यूटूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिक्शन आप तक पहुंच रहे हैं तो उम्मिद करता हूं वीडियो आपके काम की होगी कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जहन जवारत